नमस्कार, कहानी संसार में लिजे सुनिये, रवीन नाट टैगोर की लिखी कहानी अन्तिम प्यार, वाचन स्वर मेरा यानि अनुराग शोधरी का है आर्ट स्कूल के प्रोफेसर मनमोहन बाबू घर पर बैठे मित्रों के साथ मनुरंजन कर रहे थे, ठीक उसी समय योगेश बाबू ने कमरे में प्रवेश किया योगेश बाबू अच्छे चित्रकार थे, उन्होंने अभी थोड़े समय पूर्व ही स्कूल छोड़ा था उन्हें देखकर एक व्यक्ति ने कहा, योगेश बाबू, नरेंद्र क्या कहता है, आपने सुना कुछ योगेश बाबू ने आराम कुर्सी पर बैठ कर पहले तो एक लंबी सांस ली, पश्यात बोले, क्या कहता है नरेंद्र कहता है, बंग प्रांत में उसकी कोट का कोई भी चित्रकारी समय नहीं है ठीक है, अभी कल का छोकरा है न, हम लोग तो जैसे आज तक घास चीलते रहे हैं, जुजला कर योगेश बाबू ने कहा जो लड़का बाते कर रहा था उसने कहा, केवल यही नहीं, नरेंद्र आपको भी सम्मान की द्रिष्टी से नहीं देखता योगेश बाबू ने उपेच्छित भाव से कहा, क्यों, कोई अपराद? वह कहता है कि आप आदर्श का ध्यान रखकर चित्र नहीं बनाते तो किस द्रिष्टिकोर से बनाता हूं? द्रिष्टिकोर, रुपय के लिए योगेश ने एक आँख बंद करके कहा, ब्यर्थ, फिर आवेश में कान के पास से अपने अस्त ब्यस्त बालों को ठीक कर, बहुत देर तक मौन बैठा रहा चीन का जो सबसे बड़ा चित्रकार हुआ है, उसके बाल भी बहुत बड़े थे यही कारण था कि योगेश ने भी सोभाव बिरुद्ध सिर पर लंबे-लंबे बाल रखे हुए थे यह बाल उसके मुख पर बिल्कुल नहीं भाते थे, क्योंकि बचपन में एक बार चेचक के आकरमड से उसके प्राण तो बच गये थे, किन्तु मुख बहुत कुरूप हो गया था एक तो स्यामवड, दूसरे चेचक के दाग, चेहरा देखकर सहसा यही जान पड़ता था, मानो किसी ने बंदूख में छर्रे भर कर लिव-लिवी दाप दी हो कमरे में जो लड़के बैठे थे, योगेश बाबु को क्रोधित देखकर उसके सामने ही मुह बंद करके हस रहे थे सहसा वह हसी योगेश बाबु ने भी देख ली, क्रोधित स्वर में बोले, तुम लोग हस रहे हो, क्यों? एक लड़के ने चाट उकारिता से जल्दी जल्दी कहा, नहीं महाशे, आपको क्रोध आये और हम लोग हसे, यह भला कभी संभो हो सकता है मैं समझ गया, अब अधिक चातुरे की आवशकता नहीं, क्या तुम लोग ये कहना चाहते हो, कि अब तक तुम सब दात निकाल कर रो रहे थे, मैं ऐसा मुर्ख नहीं हूँ, यह कहकर उन्होंने आखे बंद कर ली लड़कों ने किसी प्रकार हसी रोक कर कहा, चलिए यों ही सही, हम हसते ही थे और रोते भी, क्यों, पर हम नरेंदर के पागलपन को सोच कर हसते थे वह देखो, माश्टर सहब के साथ नरेंदर भी कमरे में आ गया योगेश ने एक बार नरेंदर की और वक्र द्रिष्टी से देखकर मनमोहन बाबु से कहा महाशे नरेंदर मेरे विशे में क्या कहता है मनमोहन बाबु जानते थे कि उन दोनों की लगती है दो पाशार जब परस पर टकराते हैं तो अगने उत्पन्न हो जाती है अतेव वह बात को सम्हालते मुस्कुराते से बोले योगेश बाबू नरेंद्र क्या कहता है नरेंद्र कहता है कि मैं रूपए के द्रिष्ट कोण से चित्र बनाता हूँ मेरा कोई आदर्श नहीं है मनमोहन बाबू ने पूछा क्यों नरेंद्र नरेंद्र अब तक मौन खड़ा था, अब किसी प्रकार आगे आकर बोला, हाँ कहता हूँ, मेरी यही सम्मती है योगेश बाबु ने मुह बनाकर कहा, बड़े सम्मती देने वाले आए, छोटे मुह बड़ी बात, अभी कल का छोकरा और इतनी बड़ी बड़ी बातें मनमोहन बाबु ने कहा, योगेश बाबु जाने दीजिये, नरेंद्र अभी बच्चा है, और बात भी साधारण है, इस पर वाद विभात की क्या आवशकता है योगेश बाबू उसी तरह आवेश में बोले बच्चा है नरेंद्र बच्चा है जिसके मुँपर इतनी बड़ी बड़ी मूच्छे हो वह यदि बच्चा है तो बूढ़ा क्या होगा मनमोहन बाबू आप क्या कहते हैं एक विद्यार्थी ने कहा महाशय अभी जरा देर पहले तो आपने उसे कल का छोकरा बताया था योगेश बाबू का मुख क्रोध से लाल हो गया बोले कब कहा था अभी इससे जरा देर पहले जूट बिलकुल जूट जिसके इतनी बड़ी बड़ी मूच्छे हैं उसे छोकरा क पर नहीं ला सकते मनमोहन बाबू किसी प्रकार हसी को रोक कर बोले चुप चुप गोल मालने करो योगेश बाबू ने कहा हा नरेंद्र तुम यह कहते हो कि बंग प्रांत में तुम्हारी टकर का कोई चित्रकार नहीं है नरेंद्र ने कहा आपने कैसे जाना तुम्हारे मित मैं यह नहीं कहता, अब भी इतना आवश्य कहूंगा कि मेरी तरह हिर्दय रक्त पीकर बंगाल में कोई चितर नहीं बनाता। इसका प्रमाड नरेंद्र ने आवेश में स्वर में कहा प्रमाड की क्या आव सकता है, मेरा अपना यही विचार है, तुम्हारा विचार असत्य है नरेंद्र बहुत कम बोलने वाला ब्यक्ति था, उसने कोई उत्तर नहीं दिया मन मोहन बाबु ने इस अप्रिवार्तलाप को बंद करने के लिए कहा नरेंद्र इस बार प्रदर्शनी के लिए तुम चित्र बनाओगे ना नरेंद्र ने कहा विचार तो है, देखूंगा तुम्हारा चित्र कैसा रहता है नरेंद्र ने स्रद्धा भाव से उनकी पग धुली लेकर कहा जिसके गुरु आप हैं उसे क्या चिंता, देखना सर्वोत्तम रहेगा योगेश बाबु ने कहा, राम से पहले रामायड, पहले चित्र बनाओ फिर कहना नरेंद्र ने मुह फेर कर योगेश बाबु की ओर देखा, कहा कुछ भी नहीं किन्तु मौन भाव और उपेक्षा ने बातों से कहीं अधिक योगेश की हिर्दे को ठेस पहुचाई मनमोहन बाबु ने कहा, योगेश बाबु चाहे आप कुछ भी कहें, मगर नरेंद्र को अपनी आत्मिक शक्ति पर बहुत बड़ा विस्वास है मैं द्रिव्ण निश्य से कह सकता हूँ कि ये भविसे में एक बड़ा चित्रकार होगा नरेंद्र धीरे धीरे कमरे से बाहर चला गया एक विद्यार्थी ने कहा, प्रोफेसर सहब नरेंद्र में किसी सीमा तक विच्छित्ता की जलक दिखाई देती है मन मोहन बाबु ने कहा, हाँ मैं भी मानता हूँ जो ब्यक्ति अपने घाव अच्छी तरह प्रकट करने में सफल हो जाता है उसे सर्वसाधारण किसी सीमा तक विच्छित्त समझते हैं चित्र में एक विशेश प्रकार का आकरसं तथा मोहक्ता उत्पन करने की उसमें असाधारण योग गिता है तुम्हें मालूम है, नरेंद्र ने एक बार क्या किया था मैंने देखा कि नरेंद्र के बाएं हाथ की उंगली से खून का फबारा छूट रहा है और वह बिना किसी कष्ट के बैठा चित्र बना रहा है मैं तो देखकर चकित रह गया मेरे मालूम करने पर उसने उत्तर दिया कि उंगली काट कर देख रहा था कि खून का वास्तविक रंग क्या है अजीब व्यक्ति है तुम लोग इसे विक्षिप्तता कह सकते हो किन्तु इसे विक्षिप्तता के ही कारण वह एक दिन अमर कलाकार कहलाएगा योगेश बाबू आँख बंद करके सोचने लगे जैसे गुरू वैसे चेले दोनों के दोनों पागल है नरेंद्र सोचते सोचते मकान की ओर चला मार्ग में भीड भार थी कितने ही गाड़ियां चली जा रही थी किन्तु इन बातों की ओर उसका ध्यान नहीं था उसे क्या चिंता थी संभौत इसका भी उसे पता न था वह थोड़े समय की भीतर ही बहुत बड़ा चित्रकार हो गया इस थोड़े से समय में वह इतना सोप्रसिद्ध और सरोप्री हो गया कि उसके इर्षयाल मित्रों को अच्छा न लगा इन ही इर्षयाल मित्रों में योगेश बाबु भी थे नरेंदर में एक विशेस योगेता और उसकी तूलिका में एक असाधारन शक्ती है योगेश बाबु इसे दिल ही दिल में खूब समझते थे परंत उपर से उसे मानने के लिए तैयार न थे इस थोड़े समय में ही उसका इतनी प्रसिध्य प्राप्त करने का एक विशेस कारण भी था वह यह कि नरेंदर जिस चित्र को भी बनाता था अपनी सारी योगेता उसमें लगा देता था उसकी दृष्टी केवल चित्र पर रहते थी पैसे की और भूल कर भी उसका ध्यान नहीं जाता था उसके हिर्दय की महात्वकांचा थी कि चित्र बहुत ही सुन्दर हो उसमें अपनी ढंकी विशेस विलक्षरता हो मुल्य चाहे कम मिले या अधिक वह अपने विचार और भावनाओं की मधुर रूप रेखाएं अपने चित्र में देखता था जिस समय चित्र चित्रित करने बैठता तो चार ओर फैली असीम प्रकिर्ती और उसकी सारी रूप रेखाएं हिर्दय पट से गुमफित कर देता इतना ही नहीं वो अपने अस्तित्त से भी विस्मृत हो जाता वह उस समय पागलों की भाती दिखाई पड़ता और अपने प्राण तक उत्सर्ग कर देने से भी उस समय संभावत हो उसको संकोशन होता ये दसा उस समय की एकागरता की होती वास्तों में अगर देखा जाए तो देखिये कि उसके स्वभाव में इसी कारण उसे ये सम्मान प्राप्त नहीं हुआ उसके स्वभाव में सादगी थी वह जो बात सादगी से कहता लोग उसे अभिमान और प्रदरशनी से लदी हुई समझते उसके सामने कोई कुछ न कहता परन्तु पीछे पीछे लोग उसकी बुराई करने से न चूपते सब के सब नरेंद्र को संग्याहीन सपाते वह किसी बात को कान लगा कर न सुनता कोई पूषता कुछ और उत्तर देता कुछ और ही वह सरवदा ऐसा प्रतीत होता जैसे अभी अभी स्वपन देख रहा था और किसी ने सहसा उसे जगा दिया हो उसने बिवाह किया और एक लड़का भी उत्पन हुआ पत्नी बहुत सुंदर थी परन्तु नरेंद्र को गारहस्तिक जीवन में किसी प्रकार का आकरसन्य था तब भी उसका हिर्दय प्रेम का अठाह सागर था वह हर समय इसी धुन में रहता था कि चित्रकला में प्रसिद्धि प्राप्त करे यही कारण था कि लोग उसे पागल समझते थे किसी हलकी वस्त को यदि पानी में जबर्दस्ती डूबो दो तो वह किसी प्रकार भी न डूबेगी बरन उपर तहरती रहेगी ठीक यही दशा उन लोगों की होती है जो अपनी धुन के पक्के होते हैं वे सांसारिक सुख दुख में किसी प्रकार डूबना नहीं जानते उनका हिर्दय हर समय कारे की पूर्त में संगलगन रहता है नरेंद्र सोचते सोचते अपने मकान के सामने आ खड़ा हुआ उसने देखा कि दौर के समेप उसका चार साल का बच्चा मोह में उगली डाले किसी गहरी चिंता में खड़ा है पिता को देखते ही बच्चा दौरता हुआ आया और दोनों हाथों से नरेंद्र को पकड़ कर बोला बाबु जी क्यों बेटा बच्चे ने पिता का हाथ पकड़ लिया और खीशते हुए कहा बाबु जी देखो हमने एक मेढग मारा है जो लंगड़ा हो गया है नरेंद्र ने बच्चे को गोद में उठा कर कहा तुम्हे क्या करूं तु बड़ा पाजी है बच्चे ने कहा वो घर नहीं जा सकता लंगड़ा हो गया है कैसे जाएगा चलो उसे गोद में उठा कर घर पहुँचा देओ नरेंद्र ने बच्चे को गोद में उठा लिया और हस्ते हस्ते घर में ले गया एक दिन नरेंद्र को ध्यान आया कि इस बार की प्रधर्शनी में जैसे भी हो अपना एक चित्र भेशना चाहिए कमरे की दिवार पर उसके हाथ से कितने ही चित्र लगे हुए थे कहीं प्राकरतिक द्रिश्य कहीं मनुस्य के शरीर की रूप रेखा कहीं स्वण की भाति सरसों के खेतों की हर्याली जंगली मनमोहक द्रिश्यावली और कहीं वे रास्ते जो छाया वाले व्रिख्षों के नीचे से तेढ़े तिर्चे होकर नदी के पास जा मिलते थे धुए की भाति गगन चुम्बी पहाडों की पंक्त जो तेज धूप में स्वैंग जुलसी जा रही थी और सैकड़ो पथिक धूप से ब्याकुल होकर छाया दार व्रिख्षों के समोह में साडार थी थे ऐसे कितने ही त्रिशे थे दूसरी और अनेक पक्षियों के चितर थे उन सब के मनोभाव उनके मुखों से प्रकट हो रहे थे कोई गुसे में भरा हुआ कोई चिंता की अवस्था में तो कोई प्रसन्न मुख कमरे के उत्तरी भाग में खिडकी के समीक एक अपूर चितर लगा हुआ था उसमें ताड के व्रिक्षों के समूह के समीब सरवदा मौन बनी रहने वाली चाया के आस्रय में एक सुन्दर नवयोती नदी के नील वर्ण जल में अचल बिजली सी मौन खड़ी थी उसके होठों और मुख की रेखाओं में चितरकार ने हिर्दय की पीड़ा अंकित की थी ऐसा प्रतीत होता था मानुचितर बोलना चाहता हो किन्तु यवण अभी उसके शरीर में पूरी तरह प्रस्पुठित नहीं हुआ है इन सभी चितरों में चितरकार के इतने दिनों की आशा और निरासा मिस्रित थी परन्तु आज उन चितरों की रेखाओं और रंगों ने उसे अपनी और आकरशित न किया उसके हिर्दे में बार बार यही विचार आने लगे कि इतने दिनों उसने केवल बच्चों का खेल किया है केवल कागज के टुकडों पर रंग पोता है इतने दिनों से उसने जो कुछ रेखाएं कागज पर खीची थे वे सब उसके हिर्दे को अपनी वरा करसित करने सकी क्यो कि उसके विचार पहले की अपेक्षा बहुत उच्च थे। उच्च ही नहीं बलकि बहुत उच्चतम होकर चील की भाति आकाश में मनराना चाहते थे। यदि वर्शारितु का सुहावना दिन हो तो क्या कोई शक्ति उसे रोक सकती थी। वह उस समय आवेश में आकर उड़ने कि उस सुकता में असीमिक दिसाओं में उड़ जाता। एक बार भी फिर कर नहीं देखता। अपनी पहली अवस्था पर किसी प्रकार भी वह संतुष्ट नहीं था। नरेंद्र के हिर्दे में रह रहकर यही विचार आने लगा। भावना और लालसा की जड़ी सी लग गई उसने निश्य कर लिया कि इस बार ऐसा चित्र बनाएगा जिससे उसका नाम अमर हो जाए। वह इस वास्थविक्ता को सबके दिलों में बिठा देना चाहता था कि उसकी अनुभूत बच्पन की अनुभूत नहीं है। परन्तु किसी ने भी दमभर के लिए उसके ध्यान को अपनी ओरा कर सित्न किया। सोचते सोचते संध्या के अधियारे में संख की मधुर ध्वनी ने उसको मस्त कर देने वाला गाना सुनाया। इस स्वर लहरी से नरेंदर चौक कर उठ खड़ा हुआ। पश्यात उसी अमावस्या की अंधेरी में आकाश पर लोग की भाती दुधला परतीत होता था। नरेंदर कुछ खोया-खोया सा पागलों की भाती उसी और ताकता रहा। बाहर से रसोईये ने द्वार खट-खटा कर कहा बाबुजी चौक कर नरेंदर ने पूछा कौन है बाबुजी भो राशमन रसोईया भारी कदमों से वापस लोट गया और नरेंदर ने अपने को चिंतन सागर में डुगो दिया। दुनिया में जिसको ख्यात प्राप्त करने का ब्यसन लग गया हो उसको चैन कहां। एक सप्ताह बीद गया। इस सप्ताह में नरेंदर ने घर से बाहर कदम निकाला। घर में बैठा सोचता रहता किसी ने किसी मंत्र से तो साधना की देवी अपनी कला दिखाएगी ही। इससे पूरो किसी चित्र के लिए उसे विचार प्राप्त में देर ने लगती थी परन्तु इस बार किसी भी तरह उसे कोई बात न सूची। जियों जियों समय ब्यतीत होते थे वह निराश होता जाता था। केवल यही क्यों। कई बार तो उसने जुझला कर सीड के बाल नोच लिये। वह अपने आपको गालियां देता। प्रत्वी पर पेट के बल पढ़कर बच्चों की तरह रोया भी परन्तु सब ब्यर्थ। प्रातहकाल प्रदर्शनी होने में अब अधिक देनशेस नहीं है। एक सप्ताह के अंदर यदि चितर नहीं आया तो ठीक नहीं। लिखना तुम्हारी क्या प्रगति हुई और तुम्हारा चितर कितना बन गया है। योगेश बाबु ने चितर चितरित कर दिया है। मैंने देखा है तुम्हे तुमसे और भी अच्छे चितर की आशा है। तुमसे अधिक प्री मुझे और कोई नहीं। आशिरवात देता हूँ। तुम अपने गुरू की लाज रख सको। इसका ध्यान रखना इस प्रदर्शनी में यदि तुम्हारा चितर अच्छा रहा तो तुम्हारी ख तिस्क में चितर के विशे में कोई विचार नहीं आया। खेद है अब वह क्या करेगा। उसे अपने आत्म बल पर बहुत विश्वास था। पर उस समय वह विश्वास भी जाता रहा। इसी तुक्ष सक्ति पर वह दस व्यक्तियों में सिर उठाय फिरता रहा। उसने सोच नरेंद्र को इसका तनिक भी पता नहुआ। उधर वह कई दिनों से चितरशाला में ही सोया था। नरेंद्र के मुख पर जाकरण के चिन थे। उसकी पतनी दोड़ी दोड़ी आई और सिखरता से उसका हाथ पकड़ कर बोले अजी बच्चे को क्या हो गया है आकर देखो त उसकी अन्मने मन से नरेंद्र शयनकच में प्रविष्ठ हुआ। बच्चा विस्तर से लगा पड़ा था। पलंग के चारोर उस भयानक रोक के चिन द्रिष्टि गोचर हो रहे थे। लाल रंग दो घड़ी में पीला हो गया था। सहसा देखने से यही ग्यात होता था। ज लीला ने कहा इस तरह खड़े ने रहो जाओ डाक्टर को बुला लाओ। मा की आवाज सुनकर बच्चे ने आखे मली भर्राई हुई आवाज में बोला मा ओ मा मेरे लाल मेरी पूजी क्या कह रहा है। कहते कहते लीला ने दोनों हाथों से बच्चे को अपनी गोद में पड़ा रहा। नरेंद्र के नेतर सजल हो गये वह बच्चे की ओर देखता रहा। लीला ने उपा लंभ मैस्वर में कहा अभी तक डाक्टर को बुलाने नहीं गये। नरेंद्र में दभी आवाज में कहा एं डाक्टर पतनी की आवाज का अस्वाभाविक स्वर सुनकर ली पिला ने आश्यर चकित होकर सुना कि उसके पती ने बाहर से द्वार की जंजीर खीच ली और वह सोचती रही यह क्या। नरेंद्र चितरशाला में प्रविष्ठ होकर एक कुरसी पर बैठ हिया। दोनों हाथों से मोह ढापकर वह सोचने लगा। उसकी दशा देखकर ऐसा लगता था कि वो किसी तीब्र आत्मिक पीड़ा से पीड़ी थे। चारोर गहरे सुनेपन का राज्य था किवल दीवार लगी हुई घडी कभी न धकने वाली गति से टिक टिक कर रहे थी और नरेंद्र के सीने के अंदर उसका हिरदय मानों उत्तर देता हुआ कह रहा था ध धक धक। संभवते उसके भयानक संकल्पों से परचित होकर घडी और उसका हिरदय परस पर काना फूसी कर रहे थे। सहसा नरेंद्र उठ खड़ा हुआ संग्याहीन अवस्था में। कहने लगा क्या करूँ ऐसा आदर्स फिर न मिलेगा परन्तु वह तो मेरा पुत्र है। वह कहते कहते रुख गया। मौन होकर सोचने लगा। सहसा मकान के अंदर से संसनाते हुए बाण की भाती हाय की हिरदय बोधक आवाज उसके कानों में पहुँचे। मेरे लाल तू कहां गया। जिस प्रकार चिल्ला तूट जाने से कमान सीधी हो जाती है। चिंता और व्य मन ही मन बोला भगवान तुम साक्षी हो मेरा कोई अपरात नहीं। इसके बाद वह अपने सिर के बालों को मुठी में लेकर सोचने लगा। जैसे कुछ समय पश्यात ही मनुसे निद्रा से चौँक उठता है। उसी प्रकार चौँक कर जल्दी जल्दी मेच पर से कागस, त खामोश हैं। उस खिड़की से कमरे का आंतरिक भाग दिखाई पड़ रहा था, जहांक कर भय से थर थर कांपते हुए उसने देखा, तो उसके सारे शरीर में काटे से चुप गए, विश्तर उलट-पुलट हो रहा था, पुत्र से रिक्त गोद किये मा वहीं पड़ी को बार-बार चुम रही थी, नरेंद्र की दोनों आखों में किसी ने दो सलाखे चुभो दी हो, उसने होट चबा कर कठिनता से स्वैंग को समाला और इसके साथ ही कागज पर पहली रेखा खीची, उसके सामने कमरे के अंदर वही भयानक द्रिश्य उपस थित था, संभवत सरकार की किसी, संसार की किसी अन्य चित्रकार ने ऐसा द्रिश्य सम्मुख रह कर तूलिका ने उठाई होगी, देखने में नरेंद्र के शरीर में कोई गति न थी, परंत उसके हिर्दे में कितनी भेदना थी, उसे कौन समझ सकता है, वह तो पिता था, नरेंद्र जल्दी ज जल्दी चित्र बनाने लगा, जीवन भर चित्र बनाने में इतनी जल्दी उसने कभी न की, उसकी उंगलियां किसी अज्यात शक्ति से अपूर्व सक्ति प्राप्त कर चुकी थी, रूप रेखा बनाते हुए उसने सुना, बेटा, ओ बेटा, बाते करो, बात करो, जरा एक बार तुम देख तो लो, नरेंदर ने अस्फुट स्वर में कहा, उफ यह असहनी है, और उसके हाथ से तूलिका छोट कर बिर्धवी पर गिर गई, किन्त उसी समय तूलिका उठा कर वह पुनह चित्र बनाने लगा, रह रहकर लीला का क्रंदन रूदन, कानों में कुछ का हिर्दय को छेड़ता और रक्त की गति को मंद करता और उसके हाथ स्थिर होकर उसकी तूलिका की गति को रोक देते, इसी प्रकार पल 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 बीतने लगे, मुख्य द्वार से अंदर आने के लिए नौकरों निशोर मचाना सुरू कर दिया, परंतु नरेंदर मानो इस समय विश्व और विश्व व्यापी को लाहल से बहरा हो चुका था, वह कुछ भी न सुन सका, इस समय वह एक बार कमरे की ओर देखता और एक बार चित्र की ओर बस रंग में तूलिका डुबोता और फिर कागज पर चला देता, वह पिता था, परंतु कमरे के अंदर पत इस स्वर में बोली, क्या डाक्टर को बुलाया, जरा एक बार आकर देख तो लेते, कि मिरलाल जीवित है या नहीं, यह क्या, चित्र बना रहे हो, चौक कर नरेंदर ने लीला की ओर देखा, वह लड़ खड़ा कर गिर रही थी, बाहर से द्वार खटखटाने और बार बार चिल्दाने पर भी जब कपाट ने खुले, तो रसोईया और नौकर दोनों डर गे, वे अपना काम समाप्त करके प्राय संध्या समय घर चले जाते थे, और प्रातेह काल काम करने आ जाते थे, प्रति दिन लीला या नरेंदर दोनों में से कोई न कोई द्वार खोल देता थ आज चिल्लाने और खटखणाने पर भी द्वार ने खुला, इधर रह रहकर लीला की क्रंदन ध्वन भी कानों में आ रही थी, उन लोगों ने मुहले के कुछ व्यक्तियों को बुलाया, अंत में सबने सलाह करके द्वार तोड डाला, सब आश्यर चकित होकर मकान में घुस उसके नेत्र रक्त की भातिलाल थे, थोड़ी देर पशात वह ठाहा का मार कर हसने लगा, और सामने लगे चित्र की ओर उंगली उठा कर बोल उठा, डाक्टर डाक्टर मैं अमर हो गया, दिन बीत्ते गए, प्रदर्शनी आरंभ हो गई, प्रदर्शनी में देखने की कितनी ही वस्तुएं थी, परंतु दर्शर एक ही चित्र पर जुके पड़ते थे, चित्र छोटा सा था और अधूरा भी था, नाम था अंतिम प्यार, चित्र में चित्रित किया हुआ था, एक मा बच्चे का मृत शरीर हिर्दय से लगाए, अपने दिल के टुकडे के चंदा से मु रही है, शोग और चिंता में डूबी हुई मा के मुख, नेत्र और शरीर में चित्रकार की तूलिका ने एक ऐसा सुक्ष्म और दर्दनात चित्र चित्रित किया, जो देखता उसी की आँखों से आसु निकल पड़ते, चित्र की रेखाओं में इतनी अधिक सुक्ष्मता से दर्द भरा जा सकता है, इस बात, यह बात इससे पहले किसी के ध्यान में ने आई थी, इस दर्शक समुह में कितने ही चित्रकार थे, उनमें से एक ने कहा, देखिए योगेश बाबु, आप क्या कहते हैं, योगेश बाबु उस समय मौन धारण किये, चित्र की और देख र आद और व्वाह वाह की जड़ी लगा दि थी, परंतु किसी को भी मालुम न हुआ कि उस सज्जन पुरुष का मुल्ले क्या है, जिसने इस चित्र को अंकित किया है, किसी प्रकार चित्रकार ने स्वैंग को धूलि में मिला कर, रक्त से इस चित्र को रंगा है, उसकी ये द सक था अंतिम प्यार कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा कहानी सुनने के लिए धन्यवाद दोस्तों नमस्कार